हेलो दोस्तों, मैं कन्हैया एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Hinglish Gyan पे, जहां पे आपको स्कूल, कॉलेजेस एंड स्टडी से जुड़ी टिप्स एंड अपडेट्स मिलती रहती हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियो में आप सभी से कहा था कि आपके जो भी कमेंट हो, आपके जो भी डाउट हो या जो भी क्वेरी हो, आप कमेंट में लिखिए और हम आपकी क्वेरी को सॉल्व करने के लिए एक अनदर वीडियो में आपका जवाब ज़रूर लाएंगे, आपका सॉल्यूशन ज़रूर लाएंगे। तो here is that video and now we will discuss all the question which is asked in comment section and जो भी सॉल्यूशन होगा हम आपको देने की कोशिश करेंगे। बाकी इसके साथ साथ और भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेंगी जो कि आज की वीडियो में आप सभी के लिए जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आप एडमिशन लेने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एंड अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे आपको Delhi University से आने वाली प्रत्येक इन्फॉर्मेशन एंड DU B.ED के एडमिशन के रिगार्डिंग हर एक अपडेट और गाइडेंस मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये कमेंट पूछा गया है विश्वास कश्यप के द्वारा। ये कहते हैं it's my name in the second list but when I visited to portal for the updates of document it's so apply option is close. तो दोस्तों ऐसा इसलिए हो रहा है कि लाइक जब हमने आपको आपकी सेकंड लिस्ट बताई थी कि सेकंड लिस्ट आ चुकी है, तो आप उस दिन तो डाउनलोड कर लेते हैं आपकी सेकंड लिस्ट एंड उस दिन आपका नाम दिख जाता है सेकंड लिस्ट में, बट जो एडमिशन प्रोसेस होता है वो अगले दिन से स्टार्ट होता है। तो टिल that आपका जो पोर्टल है वहाँ पे यही शो रहा होता है कि आपका जो एडमिशन है या फिर अप्लाई का जो सेक्शन है वो क्लोज है, बट आफ्टर that वो आपका ओपन हो जाता है, वहाँ पे फिर आप अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते हैं तो उसके बाद वो सॉल्व हो जाता है। तो I hope आप सभी का भी वो ऑप्शन अभी आ चुका होगा डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का एंड जो भी अदर्स होता है वो सभी, ठीक है। सो आशा करता हूँ विश्वास कश्यप आपका भी ये अभी क्वेरी सॉल्व हो चुकी होगी एंड आपको भी ऑप्शन देखने को मिल गया होगा अपने पोर्टल पे, ठीक है। बाकी सेकंड देखते हैं, सर बीएड की क्लासेस ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन? अगर ऑनलाइन होगा तो कैसे होगा, प्लीज़ ज़रा बताइए एक वीडियो बनाकर। तो देखिए मैं इनके लिए बताना चाहूँगा कि जो अभी बीएड की क्लासेस होंगी, लाइक अभी तो एडमिशन चल रहे हैं, क्लासेस तो आपके शायद जनवरी या लास्ट दिसंबर से स्टार्ट हो, कुछ कह नहीं सकते, बट जैसा भी होगा वो कोविड को देखते हुए होगा कि अगर सिचुएशन नॉर्मल होती है, अगर गवर्नमेंट बॉडी चाहेगी, कॉलेजेस चाहेंगे, डिपार्टमेंट चाहेंगे कि आपके एडमि जो आपकी क्लासेस हैं वो ऑफलाइन मोड में हो तो वो ऑफलाइन मोड में करवाएंगे। बट मोस्ट प्रोबेबली अगर सिचुएशन अभी भी क्रिटिकल ही रहती है, लाइक अभी तो नॉर्मली चल रहा है, सब स्कूल स्कूल वगैरह खुल गए हैं एंड कॉलेजेस खोलने की बात हो रही है, तो अगर सबकी सहमति बनती है तो आपके कॉलेज खोल दिए जाएंगे एंड जो क्लासेज होगी वो आपकी फिर ऑफलाइन ही होगी। बट स्टिल अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर ऑनलाइन क्लास होगी और लाइक ऑनलाइन आपकी आपकी गूगल मीट पे हो सकती है या फिर जूम पे होगी, तो जैसा भी उन्हें कंफर्टेबल लगेगा उसके थ्रू आपकी क्लास ली जाएगी। बाकी पूरा ये सिचुएशन पे डिपेंड करेगा कि आपकी क्लास ऑनलाइन होगी या फिर ऑफलाइन होगी। अगर ऑनलाइन होती है तो वो आपकी गूगल मीट या फिर जूम पे होगी। बाकी नेक्स्ट देखते हैं, तो सर जो रह गया उसका एडमिशन कैसे होगा, टेल मी सर। तो देखिए अभी सेकंड लिस्ट में जिन बच्चों का नाम नहीं आया है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं कि उनके अच्छे मार्क्स हैं अभी भी, बट उनका एडमिशन अभी सेकंड लिस्ट में नहीं हो रहा है। क्योंकि देखिए ऐसा होता है कि एक ही रैंक पे कई बच्चे होते हैं, एक ही मार्क्स के कई बच्चे होते हैं, तो वहाँ पे भी बहुत चीज़ों का ध्यान दिया जाता है। लाइक अगर आप एक लड़की हैं और एक लड़का है और उन दोनों के मार्क्स बराबर है, बट उनके कॉलेज प्रेफरेंस अलग-अलग है, और तो वहाँ पे जो एडमिशन होगा वो लड़की का हो जाएगा। अगर श्यामा प्रसाद मुखर्जी कॉलेज को चूज़ करा होगा तो उसका एडमिशन हो जाएगा, क्योंकि श्यामा प्रसाद मुखर्जी में सीट्स अभी हैं। बट अगर लड़के ने ऑप्शन डाल रखा होगा सी आई, तो वहाँ पे जो अभी कट ऑफ चल रही है वो ज़्यादा चल रही है, तो वहाँ पे उस लड़के का एडमिशन ना होकर लड़की का हो जाएगा। बट इस तरह फिर वो लड़का सोचेगा कि इतने मार्क्स तो उस लड़की के भी हैं और इतने मार्क्स मेरे भी हैं, बट उसका एडमिशन हो गया और मेरा क्यों नहीं हुआ। तो यही रीज़न होता है कि एक तो कॉलेज प्रेफरेंस डिसाइड करता है कि आपका एडमिशन हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्योंकि सीट्स अवेलेबल है उस कॉलेज में या फिर नहीं है। और यहाँ पे एक चीज़ और मैटर करता है कि आपकी एज क्या है और आपके जो परसेंटेज हैं ग्रेजुएशन के वो क्या है। और इस कंडीशन में ये भी होता है कि अगर आपके सेम मार्क्स हैं तो आपकी एज प्रेफरेंस भी देखी जाती है। अगर जिसकी ज़्यादा एज होगी तो उसे पहला प्रेफरेंस दिया जाएगा आपसे, और जिसकी एज कम होगी उसको नेक्स्ट कट ऑफ के लिए वेट करना पड़ेगा। इसके अलावा फिर ग्रेजुएशन के मार्क्स भी देखे जाते हैं कि अगर आपके रैंक बराबर है, इसके अलावा फिर आपकी जो एज है वो भी बराबर है, तो फिर आपके ग्रेजुएशन के मार्क्स भी देखे जाते हैं कि ग्रेजुएशन के मार्क्स किसके बढ़िया हैं, तो फिर उस बिहाफ पे भी आपको कॉलेज अलॉट किया जाता है एंड एडमिशन आपका होता है। तो यही रहता है कि आपका एडमिशन अभी नहीं हुआ है और फर्दर बच्चे का एडमिशन हो गया उसी मार्क्स पे एंड उसी कट ऑफ लिस्ट में। तो I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी कि आपका एडमिशन उसी मार्क्स पे जितने पे बच्चे का एडमिशन हो चुका है उस पे आपका क्यों नहीं हुआ और आपका कब हो जाएगा या फिर नेक्स्ट कट ऑफ लिस्ट में होगा, ठीक है। बाकी जिनका नहीं हुआ तो उन्हें तो वेट ही करना है third cut off fourth cut off तक, और जिनके 200 नीचे हैं तो मैं कह सकता हूँ कि आप थोड़ा सा अपना होप लूज़ कर सकते हैं, क्योंकि कट ऑफ जिस तरह से चल रही है। हाँ, ये ये जो कमिटमेंट है वो सिर्फ जनरल कैटेगरी के लिए है। जनरल में भी ऐसा हो सकता है क्योंकि अभी सीट्स क्लोज होने को चल रही हैं, क्योंकि सीट्स बहुत कम बचती हैं। फर्स्ट एंड सेकंड लिस्ट में एडमिशन मोस्टली बच्चों के हो जाते हैं, और अभी भी कट ऑफ देखी जाए जनरल में तो बहुत ज़्यादा चल रही है, ठीक है। तो इसलिए मैं कह सकता हूँ कि जनरल में 200 बिलो वाले बच्चे आ, कह सकते हैं रेयर चांस है उनके अब एडमिशन के। बाकी देखते हैं टिल फोर्थ कट ऑफ आपको वेट करना है, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। कई बच्चे होते हैं एडमिशन नहीं भी लेते हैं तो उनकी जगह आपका एडमिशन हो जाएगा। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि आप फोर्थ तक होप छोड़ दें, बट रखिए कि एडमिशन हो जाएगा। बाकी नेक्स्ट देखते हैं।
तो ये पूछा है पूजा भारद्वाज ने, सर मेरे 175 हैं, मैथमेटिक्स में मेरा नेम नहीं है बट होम साइंस में 143 वाले का नाम है। तो देखो बेटा, ऐसा होता है कि आपके 175 हैं बट आपका जो पैडागोजी है वो मैथमेटिक्स है। जैसे कि साइंस में जो कट ऑफ है वो काफ़ी हाई जा रही है, बट सो होम साइंस की बात करें तो होम साइंस में बहुत ज़्यादा सीट्स होती हैं, तो होम साइंस की जो कट ऑफ होती है वो बहुत कम जाती है। आपकी जो पैडागोजी है वो डिफरेंट है होम साइंस से, तो इसलिए जो आपकी पैडागोजी में जो कट ऑफ जा रही होगी उसी के अकॉर्डिंग आपका एडमिशन होगा, उसी कट ऑफ के अकॉर्डिंग ही आपका नंबर आएगा। बट अगर आपने होम साइंस से लिया होता तो आपकी कट ऑफ नीचे जाती और आपका फिर एडमिशन भी हो जाता आसानी से। और एक चीज़ यहाँ पे और बच्चे ने पूछा था एक बारी कि लाइक उन्होंने मैथमेटिक्स से अप्लाई करा था, अगर उनके मार्क्स अच्छे नहीं आए हैं उसमें तो क्या वो अपनी पैडागोजी चेंज कर सकते हैं आफ्टर कट ऑफ? तो ऐसा भी नहीं होता है, क्योंकि जिस पैडागोजी के लिए आपने स्टार्टिंग में अप्लाई करा था तो उसी पैडागोजी में आपका एडमिशन होगा और उसी पैडागोजी की कट ऑफ के अकॉर्डिंग ही आपका एडमिशन होगा। तो यहाँ पे आप कभी कोई भी चेंज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो यही था, बाकी देख लेते हैं नेक्स्ट। तो ये क्वेश्चन पूछा है बिंदु वर्मा ने, सर साइट पर तो कोई सेकंड नहीं शो हो रही है और ना ही डीयू की साइट पर। तो देखिए, जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि जो आपकी बीएड की लिस्ट आती है ना, वो सबसे पहले आपकी D O E dot D U dot A C dot in इस साइट पर शो होती है, क्योंकि ये डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन की ऑफिशियल साइट है और वहीं पे पहले ये शो होती है। लाइक आपका एम एड हो गया, पी एच डी हो गया, एम फिल हो गया, बीएड हो गया, BEd M R, BEd visual impairment, तो ये जितने भी कोर्सेज हैं इन सभी के लिए जो लिस्ट आती है वो सबसे पहले आपकी इसी साइट पे आती है। Then उसके बाद ये अपडेट होती है किस पे, admission dot U O D dot A C dot in इस वेबसाइट पे जाके फिर ये अपडेट होती है। जैसा कि अभी आप चेक करेंगे तो बीएड जो विजुअल इम्पेयरमेंट है उसकी कट ऑफ लिस्ट अभी आप D O E dot D U dot A C इस वाली वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं कि सेकंड लिस्ट आ चुकी है। बट यही आप अगर admission dot U O D dot इस पे जाकर चेक करेंगे तो वहाँ पे अभी विजुअल इम्पेयरमेंट की भी शो नहीं हो रही है। तो ये फ़र्क रहता है, इसीलिए आपको शायद नहीं दिखी होगी सेकंड लिस्ट आप जहाँ पे भी आपने चेक करा होगा। तो I hope आपका डाउट ये क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद। तो ये पूछा है बिब्लियो ने, score two two six in B Ed science mathematics, my category is O B C, still name isn't on the list two, do I have any chance at all? The first cut off close at 228, this cut off 2, uh, what's wrong? तो देखिए, uh, मैंने जैसा कि इससे पहले बताया था कि एक ही रैंक पे एक ही मार्क्स के कई बच्चे होते हैं, तो उसमें फिर एज प्रेफरेंस देखी जाती है, मार्क्स देखे जाते हैं आपके ग्रेजुएशन के, उसके बाद फिर आपका सीट्स देखी जाती है कि सीट्स अवेलेबल है या नहीं है। तो इसीलिए आपका शायद अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है, बट आपके मार्क्स अच्छे हैं, आपका थर्ड कट ऑफ लिस्ट में फाइनली नाम आ जाएगा और हो सके तो शायद कट ऑफ आपसे ही स्टार्ट हो आपकी कैटेगरी में, ठीक है। बाकी आप थर्ड के लिए वेट कीजिए एंड I believe कि आपका एडमिशन ज़रूर होगा। इसके अलावा नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट ये पूछा है शांति के ने कि कितने बच्चे का एडमिशन हो गया है, ये अभी ये भी नोटिस आता है क्या? तो ऐसा कोई नोटिस नहीं आता कि कितने बच्चों का एडमिशन हो गया है। लाइक अगर पैडागोजी वाइज बात करें कि कितने बच्चों का एडमिशन हुआ है तो हमें जानना ये मुश्किल होगा कि कितने बच्चों का एडमिशन हुआ है। बट ओवरऑल अगर जानना चाहें कि अभी तक कितने बच्चों का एडमिशन हो चुका है बीएड कोर्स में, तो वो हम जान सकते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे कि क्योंकि जैसे जैसे एडमिशन होता जाता है तो वो कहीं ना कहीं अपडेट होता है, ठीक है। तो इस तरह से हम कट ऑफ को देखते हुए भी ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने बच्चों का अभी तक एडमिशन हो चुका है। बाकी अभी पैडागोजी वाइज बात करें तो कितने बच्चों का एडमिशन हुआ ये हम पता नहीं लगा सकते और ना ही ऐसी कोई लिस्ट आती है, क्योंकि लास्ट ईयर और उससे लास्ट ईयर भी हमने नहीं देखी ऐसा कोई लिस्ट कि कोई नोटिस कि जिसमें ये बताया गया हो कि अभी तक कितने बच्चों का एडमिशन हो चुके हैं कोर्सेज में। बाकी देखते हैं नेक्स्ट। तो ये पूछा है पीयूष कुमार ने, सॉरी प्रियेश कुमार ने, important question, please please answer. Got my name in Maharshi Valmiki and I am the first one in my college list. If I want admission in C I should I wait और should I take admission in Maharshi Valmiki. तो देखिए ये सिंपली कॉलेज अलॉटमेंट की बात करें कि क्या कॉलेज री अलॉट हो जाता है। जैसे इनका अभी नाम आ चुका है महर्षि वाल्मीकि कॉलेज में, बट ये चाहते हैं सीआई में। तो देखिए ऐसा नहीं होता है। जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी आपको बताया था कि आप अगर बीएड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका जो री अलॉटमेंट है वो नहीं होता है, ठीक है। अगर आपने एमए के लिए या फिर और किसी कोर्स के लिए अप्लाई करा होता तो वहाँ पे आपको री अलॉटमेंट हो जाता है कॉलेज, बट बीएड में ये नहीं होता है, क्योंकि डीयू की तरफ से ये साफ साफ स्टेटमेंट दी गई है कि जो Delhi University के बीएड के कोर्स हैं उनके लिए जितने भी कॉलेजेस हैं वो अपने लिए सफिशियंट हैं, अपनी फैकल्टी के साथ, अपने फैसिलिटीज़ के साथ वो इनफ है। तो इसलिए कोई भी बच्चे को जो भी कॉलेज अलॉट हो जाता है उसके बाद री अलॉटमेंट नहीं होगा, आपको उसी में एडमिशन लेना पड़ेगा। तो अभी आपको जिसमें भी एडमिशन मिल रहा है उसी में ले लीजिए, don't wait for another college, वो नहीं हो सकता है, ठीक है, वो पॉसिबल नहीं है। तो अभी आप महर्षि वाल्मीकि कॉलेज में एडमिशन ले लीजिए। आई होप आपका क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं। तो अभी तो यही थे, तो इस तरह ये सारे डाउट्स अभी आपके क्लियर हो चुके हैं। बाकी जिन भी बच्चों के कमेंट है कि आपके इतने मार्क्स हैं, आपके इतने मार्क्स हैं, मेरा होगा या नहीं होगा, तो उनको लिए मैं एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा जिनमें हम प्रिडिक्शन की बात करेंगे कि थर्ड कट ऑफ में कितनी डिक्रीजमेंट हो सकती है एंड कितनी इंक्रीजमेंट हो सकती है, तो वो देखेंगे। उसके लिए आप चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑन करिएगा, बाकी जैसे ही वीडियो आए वैसे आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप अपडेट हो जाए। तो यही थी आज की वीडियो। आई होप आप सभी के सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे। एंड अगर स्टिल कोई डाउट है तो आप कमेंट में पूछिए, हम उसके जवाब का ज़रूर ट्राई करेंगे एंड जैसा भी होगा हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। So all the very best जिनका भी एडमिशन हो चुका है एंड जिनका नहीं हुआ, wait till third cut off. So thank you very much for watching this video. मिलते हैं इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में एंड नेक्स्ट अपडेट में। वंस।